हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ how to add web stories in home page. आप अपनी Wordpress वेबसाइट के होम पेज पे webstories का टैब कैसे ऐड करेंगे और आपकी वेबसाइट पे इस तरीके से कुछ webstories देखेंगी। बहुत ही नीट एंड क्लीन है और व्यू ऑल स्टोरीज पे क्लिक करने के बाद आपकी और स्टोरीज दिखेंगी। नीचे गूगल एडसेंस के ऐड है, अगर मैं ऊपर आता हूँ तो ऊपर भी एड्स हैं। ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं कितने एड्स आपको दिखाने हैं। दोस्तों बहुत ही सिंपल है ये ऐड करना। तो हम लोग अपने Wordpress एडमिन में आएंगे और यहीं से सारी सेटिंग करेंगे। इससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं flipping traders डॉट कॉम के बारे में। दोस्तों ये एक मार्केट प्लेस है जहां पे आप वेबसाइट बाय सेल कर सकते हो। अगर आपको एक Google AdSense approved website Google web story के लिए या ब्लॉगिंग के लिए या किसी और काम के लिए वेबसाइट परचेस करनी हो तो आप इस वेब इस प्लेटफॉर्म पे आके परचेस कर सकते हो। ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है। और अगर आपको वेबसाइट सेल करनी हो तो सेल नाउ पे क्लिक करके आप अपनी वेबसाइट लिस्ट कर सकते हो और सेल भी कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों सोल्ड लिस्टिंग पे जाओगे तो आप देखेंगे कि बहुत सारी वेबसाइट जो है यहाँ पे सोल्ड होती हैं। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा Hostinger के बारे में। अगर आपको वेब होस्टिंग परचेस करनी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है Hostinger और क्यूबिटो होस्ट की, जहाँ पे Coupon Code अप्लाई करने के बाद ये हमारा Coupon Code है tech2next, आपको एडिशनल डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो मैंने दोनों ही वेब होस्टिंग की डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है और Coupon Code दिया है, आप उस लिंक से जाइए, Coupon Code अप्लाई करिए और डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। वापस आते हैं दोस्तों अपने टॉपिक पे कि किस तरीके से हमें वेब स्टोरी को होम पेज पे ऐड करना है। सबसे पहले दोस्तों अपने Wordpress डैशबोर्ड पे आएंगे, न्यू पे ऐड करेंगे, एक नया पेज हम ऐड करेंगे। तो मैंने जो है webstories नाम से ऑलरेडी पेज बनाया, तो मैं एक नया पेज बनाता हूँ वेब स्टोरी नाम से आपको समझाने के लिए। लेकिन अगर जब आप बनाएंगे तो आप इस तरीके से बनाएंगे, लेकिन मेरा इस नाम से पहले ही पेज बना है तो मैं यहाँ पे बनाता हूँ वेब स्टोरी। इसके बाद दोस्तों यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे <clears throat> और वेब स्टोरी सर्च करेंगे और google web story की प्लगइन आपके में इंस्टॉल होगी तो इस तरीके से आ जाएगा। इसको सेलेक्ट करना है। तीन ऑप्शन है, सिंगल स्टोरी, सेलेक्टेड स्टोरीज, पांच छह ऐसी स्टोरी आपको जो इस पेज में दिखानी हो तो इस, इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। एक ही दिखानी है तो इसको हम करेंगे एम्बेड लेटेस्ट वेब स्टोरी। इसके बाद दोस्तों अलग-अलग ऑप्शन है, आपको कैरेजोल में दिखाना है या फिर बॉक्स में दिखाना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं सेलेक्ट करूँगा ग्रिड। ये देखो जैसे कि ये है कैरेजोल, इसके बाद सर्कल है और लिस्ट है। तो मैं यहाँ पे ग्रिड सेलेक्ट करता हूँ, ग्रिड बहुत ही अच्छा दिखता है। राइट साइड में आप देखेंगे बहुत सारी सेटिंग है, जैसे कि ऑथर का नाम डिस्प्ले करना है कि नहीं करना है, डेट डिस्प्ले करनी है कि नहीं करनी है, ये आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। मैं इनको डिसेबल रखता हूँ ताकि नीट एंड क्लीन दिखे, मेरा टाइटल दिखे और इमेज दिखे। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो एक कॉलम में कितनी स्टोरीज दिखे, तो मैं इसको करता हूँ थ्री। अभी आप देखेंगे तीन स्टोरीज दिखेंगी और नीचे करते हैं और नंबर ऑफ स्टोरीज की इस आप पेज में कितनी स्टोरीज दिखाना चाहते हो, तो मैं इसको रखता हूँ दोस्तों फिफ्टीन। और फिफ्टीन के बाद दिखाएगा व्यू ऑल स्टोरीज का एक बटन आ जाएगा, तो उसके आगे भी हमारी स्टोरीज दिखेंगी। इस पेज को आपको कर देना है दोस्तों सिंपली पब्लिश, आपको यहाँ पे और कुछ चेंजेस नहीं करने। Then आपको दोस्तों वापस अपने Wordpress डैशबोर्ड में आना है स्टोरीज में जाना है, स्टोरीज के हम जाएंगे सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों नीचे आएंगे, आप देखेंगे यहाँ पे जो है स्टोरीज आर्काइव्स ये रहता है डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट को आपको करना है क्रिएट your own और सेलेक्ट पेज पे क्लिक करके आपको वही पेज सर्च करना है जो आपने क्रिएट किया। तो ये पेज हमने अभी क्रिएट किया था दोस्तों, मैं ये पेज ऐड करता हूँ क्योंकि ये मेरा ऑफिशियल पेज है, लेकिन आपको ये आपने जो बनाया वही आपको करना है। मैंने ये आपको एग्जांपल के लिए दिखाया था। तो अभी मैं यहाँ पे कर दूंगा अपना ये पेज और ये सेटिंग हो गई सेव्ड। अब दोस्तों आपको क्या करना है, अपनी वेबसाइट के फ्रंट पे आना है और यहाँ पे दोस्तों एक बटन मिलता है आपको कस्टमाइज़ का, इस पर आप क्लिक करेंगे, then मेनू में जाएंगे, then again menu में जाएंगे और ऐड आइटम में क्लिक करके यहाँ से आप जो है इसको ऐड कर देंगे जो पेज आपने क्रिएट किया था, और आपको then कर देना है पब्लिश। और अभी आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये वेब स्टोरी का टैब यहाँ ऐड हो चुका है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से खुलेगा। ये जो स्पेस है ये ऐड के लिए, अगर आपके में ऐड कोड लगे होंगे हेडर में तो इस तरीके से आएगा। थोड़ा सा टाइम लेता है ऐड आने में। अगर आप मेरे इस पेज पे आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ एड्स भी आ रहे हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ये जरूर बताना कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हो, तो मैं उसी टॉपिक पे वीडियो क्रिएट करूंगा। Thanks for watching.